गाइस हमने एक न्यू चैनल क्रिएट कर लिया है जिसका नेम है फिल्म फ्लैक्स। अगर आपको मूवीज़ रिव्यूज़ देखने में इंटरेस्ट है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। Hey what's up guys, we are back to another video. Guys ये मेरे पास फिलहाल Poco M3 device and आज हम करने वाले हैं full review MIUI 12.5 update का। तो चलिए गाइस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
सो गाइस यहाँ पर जो
जो आपको फर्स्ट फीचर देखने को मिलता है वो यहाँ पर देखने को मिलता है आपको यहाँ पर वॉल्यूम बार। वॉल्यूम बार आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है, एकदम लेटेस्ट वाला यहाँ पर कर दिया गया है जो कि यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आपको नीचे स्लाइडर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर एक सेकेंड में आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह के स्लाइडर देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पर आप लिमिट भी सेट कर सकते हो कितनी देर तक आप जो है ये आप साइलेंट रखना चाहते हो या कितनी देर तक आप D N D mode activate रखना चाहते हो। तो ये कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट फीचर की, तो जो नेक्स्ट फीचर आपको देखने को मिलता है वो है यहाँ पर कंट्रोल सेंटर में। तो कंट्रोल सेंटर में आप क्या देखोगे, यहाँ पर जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर अब आपको एकदम ब्लर में देखने को मिल जाएगा। पहले क्या था कि जो ग्रे कलर का हो जाता था, बट अभी यहाँ पर जो है आपको ब्लर में देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। फॉर एग्जांपल मैंने यूट्यूब ओपन किया, अभी यूट्यूब का जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ब्लर में, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है। ठीक है, अभी अगर मैं बात करता हूँ नेक्स्ट फीचर की, नेक्स्ट फीचर भी आपको कंट्रोल सेंटर में ही देखने को मिलेगा। जो नेक्स्ट फीचर वो ये है कि अभी जो है ये आपका जो यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर है ना, ये पहले क्या होता था कि नीचे घुस जाता था एकदम से, बट अब एक्चुअली में ऐसा नहीं होगा। अब ये जो है यहाँ पे एकदम स्टेबल रहेगा और उसके अलावा यहाँ पर आपको ये सारे टॉगल्स देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है। नेक्स्ट जो फीचर देखने को मिलेगा वो मिलेगा यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में। नोटिफिकेशन बार में क्या मिलेगा, आप जैसे ही किसी भी नोटिफिकेशन के ऊपर होल्ड पे प्रेस करोगे तो यहाँ पर गाइस उसके जो है ऑप्शंस आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पर कुछ इस तरह के राउंड आइकन्स देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। गाइस नेक्स्ट चीज़ अगर आपको मैं बताऊं तो नेक्स्ट चीज़ जो है वो आया आपके आइकन पैक। यहाँ पर आप आइकन्स देख सकते हो जो कि यहाँ पर राउंड आइकन्स देखने को आपको मिल जाएंगे, राउंड आइकन्स कर दिए गए हैं। बट फिलहाल ये अभी बग है, यहाँ पे जो है सारे आइकन्स राउंड नहीं हुए हैं। यहाँ पर देख सकते हो जो गूगल के एप्लीकेशंस हैं उनके यहाँ पर जो आइकन्स हैं उनमें से कुछ एप्लीकेशंस के आइकन्स यहाँ पर स्क्वायर हैं, सारे राउंड नहीं हुए हैं। तो ये फ़िलहाल में बग है, पता नहीं कब तक फिक्स होगा, हो सकता है नेक्स्ट अपडेट में फिक्स हो जाए, बट फिलहाल तो ये फिक्स नहीं हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट जो फीचर देखने को मिलेगा वो मिलेगा आपको सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाओगे आप, उसके बाद आप जाओगे यहाँ पर नीचे ऐप्स के ऑप्शन में, एंड ऐप्स के ऑप्शन में जाने के बाद गाइज यहाँ पर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स। तो यहाँ पर गाइज फाइनली अभी आपको एक ऑप्शन मिल जाता है जिससे कि आप आपके स्मार्टफोन में जो ऐप्स हैं जो आपकी सिस्टम ऐप्स हैं उनको आप अनइंस्टॉल कर पाओगे, बट फिलहाल में ये जो है वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो उसके ऊपर मैंने क्लिक किया तो कुछ इस तरह का दिखा रहा है। नेक्स्ट अपडेट में या फिर MIUI 13 जब आएगा तब हो सकता है उसमें वर्क करने लगे, बट फिलहाल तो ऑप्शन है ओनली, वर्क नहीं कर रहा है। नेक्स्ट जो फीचर देखने को मिलता है वो मिलता है यहाँ पर डुअल ऐप्स में। डुअल ऐप्स पे आप क्लिक करोगे तो गाइज यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का एनिमेशन देखने को मिल जाएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे देखने में लग रहा है। गाइज जो नेक्स्ट फीचर देखने को मिलता है वो मिलता है यहाँ पर स्क्रीनशॉट के अंदर। तो जैसे ही आप स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करोगे तो देखो एक तो ये बग है कि स्क्रीनशॉट आप थ्री फिंगर से इस अपडेट के बाद में नहीं ले सकते हो, और दूसरी चीज़ एक सेकंड में आपको एक लेके दिखा देता हूँ स्क्रीनशॉट। तो यहाँ पर हमने स्क्रीनशॉट लिया, उसके बाद मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखोगे गाइज आपको काफ़ी सारे एडिटिंग टूल्स देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पर पेन पेंसिल देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। तो इनका आप यूज कर सकते हो स्क्रीनशॉट को एडिट करने में। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा फीचर लगा जो कि यहाँ पर देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट जो फीचर देखने को मिलता है वो यहाँ पर मिलता है आपको नोट्स के अंदर। तो आप जाओगे नोट्स के अंदर एंड नोट्स के अंदर जाने के बाद आप एक नोट यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करोगे और कोई नोट लिखोगे तो यहाँ पर गाइज आपको एक आइकन देखने को मिलेगा ये वाला। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे जिससे आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो, है ना। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ये भी फीचर है। इसके अलावा अगर मैं नेक्स्ट फीचर की बात करूँ, नेक्स्ट फीचर भी नोट्स में देखने को मिलेगा, जो यहाँ पर थ्री डॉट्स दिख रही हैं इस पर आप क्लिक कर देना एंड उसके बाद सेटिंग्स पे क्लिक कर देना तो यहाँ पर आपको एक क्विक नोट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको आप जैसे ही इनेबल कर दोगे तो उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर आपको एक लाइन जैसी दिख जाएगी, देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर इस लाइन को जैसे ही आप स्वाइप करोगे ना, है ना, तो यहाँ पर गाइज आपको जो है नोट्स भी मिल जाएगा और टास्क भी का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो नोट्स से क्या है कि आप जो है क्विकली यहाँ पर जो है कोई भी नोट देख सकते हो, कोई भी नोट लिख सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर आप टास्क भी सेट कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा फीचर लगा। गाइज जो नेक्स्ट गाइस जो नेक्स्ट फीचर देखने को मिलता है वो मिलता है सेटिंग्स में। तो सेटिंग्स में जाना होगा, सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना होगा एडिशनल सेटिंग्स में एंड then यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा मेमोरी एक्सटेंशन का। इस पर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप गाइज आप जो है वर्चुअल रैम अपने स्मार्टफोन में ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो टू जी बी रैम ऐड करने का मुझे ऑप्शन मिला है, तो ये मैंने ऑलरेडी एनेबल कर रखा है। आपके डिवाइस में अगर अपडेट आया है तो आपको भी यहाँ पर ये जो है मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन मिल गया होगा। इससे क्या है कि आप जो है जो है रैम आप अपने स्मार्टफोन में extent कर सकते हो और आपके स्मार्टफोन की जो परफॉर्मेंस है उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, ठीक है।
स्मार्टफोन में।
तो नेक्स्ट जो फीचर है वो है इसके अंदर फुल स्क्रीन डिस्प्ले में। तो यहाँ पर हम जाएंगे एंड यहाँ पर आप जो फुल स्क्रीन जेस्चर्स है इसको हम एनेबल करेंगे। तो उसके बाद गाइज आप लोग देख पाओगे कि यहाँ पर हमें जो नेविगेशन बार है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये बेसिकली एंड्रॉइड 11 का फीचर था। एंड्रॉइड 11 अब ऑलरेडी हमारे स्मार्टफोन में आ चुका है, है ना, जिसके बारे में मैंने फिलहाल अभी आपको नहीं बताया, बट अब मैं आपको बता देता हूँ एंड्रॉइड 11 आ चुका है एंड उसके साथ में यहाँ पर ये देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा है, इससे जो है एक से दूसरी ऐप में आप स्विच कर सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह से। तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और यहाँ पर ऐसे स्वाइप अप करोगे तो आप होम स्क्रीन पर आ जाओगे। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये फीचर यहाँ पर लगा मुझे और काफ़ी अच्छा फीचर ये है भी।
गाइस जो नेक्स्ट फीचर देखने को मिल जाता है वो मिल जाता है यहाँ पर गैलरी के अंदर। तो जैसे ही आप जाओगे गैलरी के अंदर, गैलरी के अंदर जाने के बाद आपको किसी भी फोटो को यहाँ पर चूज़ करना है, तो मैं यहाँ पर इसको कर लेता हूँ। Then आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप लोग नोटिस करोगे तो आपको एक न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि है यहाँ पर एडजस्ट का। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये क्या करेगा, एक कि फोटो को ये जो है स्कैन करेगा। आपके फोटो में कोई भी डिस्प्ले होगी, है ना, चाहे टीवी की हो, एलईडी की हो या फिर किसी स्मार्टफोन की हो, तो उस जो डिस्प्ले है उसके उसी को यहाँ पर जो है ये ले लेगा, ठीक है, उसी हिस्से को जो है ये ले लेगा। यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट की तरह यहाँ पर ये जो है वर्क करता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर कुछ ऑप्शंस भी मिल जाएंगे यहाँ पे, एंड उसके अलावा यहाँ पर एक आइकन भी देखने को मिलेगा ये वाला, तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से भी इसको जो है ऐसे कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फीचर मुझे लगा जो कि यहाँ पर देखने को मिल जाता है। गाइस जो नेक्स्ट फीचर देखने को मिलता है वो मिलता है यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर। आप जाओगे सेटिंग्स के अंदर, सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको जाना है battery एंड परफॉर्मेंस में। जैसे ही आप इसमें जाओगे तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो गाइस यहाँ पर आपको जो है एक ये वाला यहाँ पर एक लाइन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे लिखा हुआ है save battery balanced and performance, ठीक है। अगर आप battery सेव करना चाहते हो तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो, एंड अगर आप परफॉर्मेंस अच्छी चाहते हो अपने स्मार्टफोन की तो आप इस पर कर सकते हो। बट इसके बाद जो आपकी जो battery है वो काफ़ी फास्टली कंज्यूम होगी, एंड अगर आप बैलेंस रखना चाहते हो तो आप यहाँ पे मिडिल में रख सकते हो, है ना। तो ये फीचर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा, काफ़ी हेल्पफुल फीचर लगा मुझे ये, है ना। काफ़ी लोगों को battery का काफ़ी इशू आता है तो वो यहाँ पे जो है सेफ battery पे ऐसे रख सकते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ये फीचर है।
नेक्स्ट
फीचर देखने को मिल जाता है वो मिल जाता है यहाँ पे गाइस सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आप जाओगे, सेटिंग्स में जाने के बाद आप जाओगे नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में, तो यहाँ पर गाइस आपको ये जो है कंट्रोल सेंटर स्टाइल का यहाँ पर जो है एक सेक्शन देखने को मिलेगा। अब जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर गाइस कुछ इस तरह का आपको जो है देखने को मिल जाएगा एनिमेशन। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अगर मैं ओल्ड वर्जन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमारा जो ओल्ड वाला कंट्रोल सेंटर वो देखने को मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ न्यू वाले पर करूँगा तो न्यू वाला हमारा जो है देखने को मिल जाएगा, है ना। तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है। और गाइज एक और चीज़ मैंने नोटिस की है कंट्रोल सेंटर में, जो कि मैं बताना भूल गया था, अब बता देता हूँ कि यहाँ पर गाइज आप कंट्रोल सेंटर को ऐसे आप नीचे करोगे ना, अब उसके बाद गाइज ऐसे आप स्वाइप करोगे ना तो आप यहाँ पे स्विच कर सकते हो नोटिफिकेशन बार में, notification bar to control centre आप ऐसे करके स्विच कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर है जो कि यहाँ पर देखने को मिल जाता है।
गाइस नेक्स्ट
फीचर जो देखने को मिलता है वो मिलता है गाइज कैमरा के अंदर। तो हम चलते हैं कैमरा के अंदर। कैमरा के अंदर गाइज जाने के बाद आपको जाना है मोर में, एंड मोर में आप जाओगे तो यहाँ पर गाइज आपको एक ये आइकन देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप जो है मोर के जो लेआउट है उसको यहाँ पर चेंज कर सकते हो, कुछ इस तरह के आप जो है कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सा मुझे लगा तो मैंने आपको बताया। सो गाइस नेक्स्ट जो फीचर देखने को मिलता है वो मिलता है गेम टर्बो के अंदर। तो हम चलते हैं यहाँ पर गेम टर्बो में, तो कोई गेम मैं ओपन कर लेता हूँ एंड उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ फीचर। तो यहाँ पर गाइस ऐसे स्वाइप करोगे तो कुछ इस तरह का आपको जो है गेम टर्बो देखने को नहीं मिलेगा, आपको जो है ओल्ड वाला देखने को मिलेगा। अगर आप न्यू वाला चाहते हो तो मैं आपको बता दूं, मैंने जो है सिक्योरिटी एप्लीकेशन की जो लेटेस्ट वाली सिक्योरिटी एप्लीकेशन है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना। देन आपको जो है ये वाला गेम टर्बो देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पर आप लोग देखोगे तो कुछ इस तरह का जो है चेंज हो चुका है, कुछ इस तरह का आपको जो है देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है गेम टर्बो। एंड यहाँ पर गाइज एक न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पे टाइमर का। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, आप टाइमर सेट कर सकते हो कि कितनी देर तक आपने कौन से मोड में कितनी देर आपने गेम खेला है, है ना। तो काफ़ी अच्छा है ये फीचर जो कि यहाँ पर देखने को मिल जाता है। गाइज अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे नेक्स्ट फीचर के बारे में, तो जो नेक्स्ट फीचर देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है आपको थीम्स ऐप के अंदर। तो गाइज यहाँ पर जो है थीम्स ऐप में आपको काफ़ी सारे वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे न्यू वॉलपेपर्स ऐड किए गए हैं जो कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। ये वाले काफ़ी सारे वॉलपेपर्स यहाँ पर जो है ऐड कर दिए गए हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ गाइज तो यहाँ पर जो है काफ़ी सारे विजिट्स यहाँ पर जो है ऐड किए गए हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पर ये देखिए गैलरी के काफ़ी सारे विजिट्स देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे सिक्योरिटी का भी यहाँ पे एक विजिट देखने को मिल जाता है ना। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है कि यहाँ पर आपको जो है ये देखने को मिल जाते हैं। तो यही सारे Features थे जो कि आपको देखने को मिल जाते हैं। Battery परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ गाइस तो जो Battery परफॉर्मेंस है कोई खास इंप्रूवमेंट यहाँ पर देखने को नहीं मिला। जितनी battery पहले चल रही थी उतनी ही है, थोड़ा बहुत यहाँ पर इम्प्रूवमेंट हुआ है, ज़्यादा नहीं बोलूँगा, ठीक है, थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट ज़रूर से देखने को मिला है। तो बैटरी बैकअप सही है, ज़्यादा खास नहीं बोलूँगा मैं, है ना, तो सही है मतलब कुल मिला के। तो ये था फुल रिव्यू इस अपडेट का MIUI 12.5 का। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। गाइस गेमिंग रिव्यू अगर आप चाहते हो तो कमेंट में बताना, और कौन सा रिव्यू चाहते हो आप तो वो भी आप मुझे बता देना, और कोई अगर आपके मन में कोई कोई क्वेश्चन है तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो, पसंद आई है लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks for watching and bye.